विदीशा मध्य परदेश के प्राचीन सहरों में एक जहां मोडिय, सुंग, गुप्त, गुजर परतिहार और परमार जैसे भारती राजबन्सों का सासन रहा यहां कई ऐसे प्राचीन बिरासत हैं, जो सारे तीन हजार साल पुर्व के भारत की कहानी बया करती हैं विदीशा के आसपास के छेतरों से मिलने वाले मंदिरों और मूर्तियों के अबसेश बेतवा और बेस नदी के संगम अस्थली एवं इस छेतर में फैली अति प्राचीन उदैगिरी की पहाड़ियों पर उकेरी गई हिंदू जैन कलाकिर्तिया भारतीय अस्थापत्य कला का अधूतिय उधारन है कर दो कर दो कर दो हेलिडोरस अस्तंब जिसे अस्थानिय भासा में खाम्ब बाबा कहा जाता है भारत के अती प्राचीन अस्तंबों में एक है मूल रूप में इसे गरूर अस्तंब और बिस्नु अस्तंब माना जाता है इस अस्तंब को दूसरी सताबदी में सुंग सासक बागभदर के सासनकाल में ग्रीक राजदूद हेलियोडोरस ने बनवाया था इतिहासकारों और भारतिय पुरातात्मिक सर्व्यक्षन के अनुसार इस अस्तंब के आस पास प्राचीन मंदिर के अपसेश मिले है और इसे नस्ट मंदिर के संडचित अस्तंबों में एक माना जाता है सन 1887 में पहली बार कर निंगम ने इस अस्तंब का पता लगाया और कालांतर में भारतिय पुरातात्मिक सर्व्यक्षन के द्वारा की गई खुदाई से अस्तंब पर ब्रामनी लिपी में खुदे दो अभिलेक मिले हैं ये अभिलेक प्राकिर्थ भासा में लिखे गए हैं जिसे भारतिय पुरातात्मिक सर्व्यक्षन के 1989 के बार्शिक रिपोर्ट में प्रकासित किया गया है प्राप्त अभिलेकों के अनुसार ग्रीक राजदूत हेलियोडोरस भारत के हिंदू बैदिक धर्म के सिध्धानतों से काफी प्रभावित था और उसने भगवान विष्णु को अपना आराध्य मान लिया हेलियोडोरस ने सुंग सासक बागवद्र से एक विष्णु मंदिर बनाने का प्रस्ताव रखा जिसे राजा के अनुमती के बाद उसने उसका निर्मान कराया मंदिर के परवेश द्वार पर उसने एक अस्तंभ बनवाया जिसके सिर्ष पर भगवान विष्णु के बाहन गरूर की मुर्ती अस्थापित की जो बर्तमान में गवालियर के गुजरी महल संग्राले में रखी गई है सारे छे मीटर उची यह अस्तंभ अस्थ कोनिय आकार की है जो गुलाबी भूडे बलववा पत्थर से बनी है यह बर्तमान के आधार से सारे छे मीटर नीचे है अस्तंभे के उपड़ी भाग तीन सिगमेंट में बटे हैं जिसमें सोला और बत्तिस किनारे हैं अस्तंभे के उपड़ी सिगमेंट समतल है जिसके अलंक्रित आधार पर गरूर की मुर्ति लगी थी अन्य असोक अस्तंभों के विपड़ीत हेलियोडोरस अस्तंभ अस्तकोनिय और बिना पॉलिस किये गया पत्थर से बनी है जो अलंक्रित है अस्तंभों पर लिखे अभिलेक से प्राचीन भारत में राजदूतों के राज किये सम्मान और इंडो ग्रीक कूटनितिक संबंधों का पता चलता है बरतमान में इस अस्तंभ को राश्ट्रिय संरचित धरोहरों की सूची में रखा गया है नट्स्ट प्राची में राज़ को राज़ झाल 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 सब्सक्राइब आवर चैनल